हेलो दोस्तो स्वागत है आपका हमारी यूट्यूब चैनल पर जैसा कि दोस्तो कश्मीर में 40 साल में 8 वी बार लागू होगा राज्यपाल साशन जाने कब-कब हुआ ऐसा हमारी इस वीडियो के जरीए तो चलिया ये शुरुआत करते हैं आज के हमारी इस खास वीडियो की जैसा कि दोस्तो PDP और VJP गटबंदन की तूटने की बाद जम्मू कश्मीर में राज्यपाल साशन लागू होने की संभावना तेज हो गई है अगर ऐसा होता है तो 40 साल में 8 वी बार ऐसा होगा अगर बंदन सरकार में रहने के बाद बाजपा ने सरकार से समर्थन वापस की मंगलवार को घोजना की बगवा पार्टी ने कहा कि राज्ये में बढ़ते कटरपंत और आतंगवाद की चलते सरकार में बने रहना मुश्किल हो गया था जैसा कि दोस्तों विडंबना ये है कि निर्वत्मान मुख्यमंत्री महभूवा मुप्ती के दिवंगत पिता मुफ्ती मुफ्ती मुहमद शहीद की उन राजदेती गटना करमों में प्रमुख भूमी का थी जिस कारण राज्य में साथ बार राज्यपाल साशन लागू हुआ पिसली बार मुप्ती सहीद के निदन के बाद 8 जनवरे 2016 को जम्मु कश्मीर में राज्यपाल साशन लागू हुआ था उस दोरान पीडिपी और भाजपा ने कुछ समय के लिए सरकार गठन को टालने का निन्ने किया था ततकालिन राष्टपती पर्णव मुखजी से संतुष्टी मिलने पर जम्मु कश्मीर के समविधान की धारा 92 को लागू करते हुए वोरा ने राज्ये में राज्यपाल साशन लगाया था जम्मु कश्मीर में मार्च 1970 को पहली बार राज्यपाल शाशन लागू हुआ था उस समय एल के जहां राज्येपाल थे सहीद की अगवाई वाली राज्ये कॉंग्रेस ने नेशनल कॉंफरेंस में नेता शेक मुहमद अब्दुल्ला की सरकार से समर्थन वापस ले लिया था जिसके बार राज्यपाल साशन लागू करना पड़ा था इसके बार राज्येपाल के रूप में जगमोहन की नियुक्ति को लेकर फारुक अब्दुल्ला ने मुख्यमंत्री के पत्से ट्याग पत्र दे दिया था इस कारन सुबे में तीसरी बार केंदर का साशन लागू हो गया था सहीद उस दोरान केंदरी ग्रहमंत्री उन्होंने जगमोहन की नियुक्ति को लेकर अब्दुल्ला की व्रोथ को नजरन्दास कर दिया था इसके बार राज्ये में 6 साल 264 दिन तक राज्येपाल साशन रहा जो कि सबसे लंबी अवदी है इसके बाद अक्टूबर 2002 में 4 बार और 2008 में 5 बार केंदर का साशन लागू हुआ वहीं राज्ये में 6 बार 2014 में राज्येपाल साशन लागू हुआ था जैसा ही 26 मार्च 1977 से 9 जुलाई 1977 तक की बात करें तो कॉंग्रेस के समर्थन लेने की बाद शेक अब्दुल्ला की नित्यतुवाले राज्ये सरकार अल्पमत में आ गई इसके चलते 105 दिन तक राज्येपाल का साशन रहा तो वहीं आगे आता है 6 मार्च 1986 से लेकर 7 नॉंबर 1986 तक का व्योरा तो बता दे आपको विदान सरभा में बहुमत की कमी की चलते 246 दिन तक राज्येपाल का शाशन रहा तो वहीं आगे आता है 19 जन्वरी 1990 से 9 अक्टूबर 1996 का व्योरा अगर जाने तो खराब कानून विविस्ता और हिंसा की चलते 6 साल और 274 दिन तक राज्येपाल का नियंतरन रहा तो वहीं आगे आता है 18 अक्टूबर 2002 से 2 नॉवंबर 2002 का अगर ब्योरा जाने तो एक बार फिर से आइस परस्ट नतीजे के चलते 15 दिन तक राज्येपाल का शाशन रहा जैसा कि दोस्तो 11 जुलाई 2008 से 5 जनवर 2009 का अगर ब्योरा जाने तो गटबंदन तूटने के बाद बहुमत ना होने की चलते 178 दिन तक कोई सरकार नहीं रही ऐसा ततकालिल सीएम गुलाम नभी आजाद के अमरनात यातरा के लिए जमीन का अवंटन करने के फैसले के बाद पीडीपी के गटबंदन तोड़ने की चलते हुआ तो वहीं आगे आता है 9 जनवरी 2015 से 1 मार्च 2015 का अगर ब्योरा जाने तो राज्य की चुनाओं में किसी को भौमत ना मिलने की कारण कोई सरकार नहीं बनी इसके बाद वीजेपी और पीडीपी के बीच गटबंदन का समझोता हुआ तो वहीं आखिर में आता है 8 जनवरी 2016 से 4 अप्रिल 2016 का अगर ब्योरा जाने तो ततकालिन मुख्यमंतरी मुफ्ति मुखंबर सहीद के निधन के चलते 87 दिन तक राज्य पाल का साशन रहा तो जैसा कि दोस्तो अभी की रिपोर्ट में बस इतना ही लेकिन आगे आने वाली ऐसी खबरों के लिए इन्हीं बने रही है हमारे साथ और सब्सक्राइब करिए हमारा चैनल